So hey guys, welcome back to another video. दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम Driving Licence के लिए किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। सो, हमें Driving Licence बनाने से पहले जो है हमें Learning Licence के लिए अप्लाई करना होता है, तो उसका हम कंप्लीट प्रोसेस जो है बताने वाले हैं। तो हम अपने जो है कंप्यूटर के क्रोम में आ जाएंगे, यहाँ पर परिवहन करके सर्च करेंगे। देख सकते हैं फर्स्ट लिंक आ चुकी है, हम इस पर क्लिक करेंगे। देन थोड़ा सा वेट करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज इस तरीके का आ जाता है। हम देख सकते हैं यहाँ पर सारी सुविधाएं आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। आप देख सकते हैं ministry of road transport highways की वेबसाइट में आ जाएंगे। आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर देख सकते हैं यहाँ पर ड्राइविंग Learner Licence और भी आप यहाँ पर फैसिलिटी देख सकते हैं। तो हम सबसे पहले बारे में देख सकते हैं ड्राइविंग Learner Licence, हमें इस पर जो है मोर के ऑप्शन पे जो है हम क्लिक कर देंगे। देन इतना करने के बाद हमें थोड़ा सा वेट करना है। ये हमें जो है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय भारत सरकार की वेबसाइट पर लेकर चला जाएगा। अब हम यहाँ पर सबसे पहले जो है Learner Licence के लिए अप्लाई करेंगे। तो हम सबसे पहले यहाँ पर अपना स्टेट जो है सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज इस तरीके का खुल के आएगा। हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो भी नोटिफिकेशन है आप यहाँ से देख सकते हैं और इसे आप बिना RTO गए जो है अपने घर से ही कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है हम Learner Licence के लिए अप्लाई करेंगे, उसके बाद ही हम Driving Licence के लिए कर सकते हैं। हम इस पर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर देख सकते हैं आप इसे जो है छः स्टेप में पूरा कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारे स्टेप दिए गए हैं। पहले तो आपको जो है बेसिक इंफॉर्मेशन के साथ जो है एक एप्लीकेशन जो है डिटेल्स जो है भरना पड़ेगा। उसके बाद जो है अपलोड डॉक्यूमेंट, उसके बाद जो है फोटो और सिग्नेचर भी आपको जो है अपलोड करना पड़ेगा। देन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आप अगर आधार ऑथेंटिकेशन के माध्यम से करते हैं तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट, ना ही फोटो और ना ही सिग्नेचर जो है अपलोड करने की ज़रूरत है। उसके बाद देख सकते हैं फीस पेमेंट या वेरीफाई फीस पेमेंट और वेरीफाई पेमेंट स्टेटस भी देख सकते हैं और प्रिंट की रिसिप्ट भी ले सकते हैं। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले note please through the road safety tutorial before processing the online learning licence test. यहाँ पर जो है अपने टेस्ट को आप ऑनलाइन ही दे सकते हैं और उसके बाद बनवा सकते हैं। हम कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे। देन हमारे सामने इस तरीके का वेबसाइट खुल के आ जाता है। हमें यहाँ पर सबसे पहले जो है अपनी कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है, जो कि हम जर्नल ही सेलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ से जर्नल को सेलेक्ट कर लेते हैं। देन इतना करने के बाद देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पर रहने देना है। उसके बाद जो है हमें सबमिट के बटन पे जो है क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर इसको फर्स्ट नंबर पर ही क्लिक रहने देते हैं। उसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं। देन इतना करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज इस तरीके का आएगा। अब जैसे कि मैंने बताया था, अगर आप आधार ऑथेंटिकेशन के माध्यम से करते हैं तो आपको RTO जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो ऑनलाइन ही सब कुछ आधार के थ्रू कर लेगा और ना ही आपको RTO में कोई डॉक्यूमेंट सबमिट करने की ज़रूरत। और अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप इस दूसरे नंबर से जो है कर सकते हैं। इसके लिए आपको RTO जाना ही पड़ेगा। तो हम यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमारे आधार कार्ड के साथ जो है मोबाइल नंबर लिंक है और सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे। देन इतना करने के बाद ये हमें से कुछ परमिशन मांगेगा, हम इसे जो है ओके पे क्लिक करेंगे। देन हमारे सामने इस तरीके का नेक्स्ट पेज आ जाता है। अब हम यहाँ पर दो माध्यम से जो है कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर चाहें तो आधार नंबर डाल सकते हैं या वर्चुअल आईडी नंबर। तो हम यहाँ पर जो है सिंपली सबके पास जो है आधार नंबर होता है, तो हम यहाँ पर आधार नंबर डालते हैं और जो है जनरेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं। जो भी हमारे आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उसमें छः अंकों का ओटीपी जाएगा। इस पर तीनों पे टिक करके जो है हम ऑथेंटिकेट के बटन पर क्लिक करेंगे। देन इतना करने के बाद ये हमें इस तरीके के पेज में फेंक देता है। यहाँ पर जो है कस्टमर की सारी डिटेल्स या हमारी सारी डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप यहाँ पर खाली देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ भी एडिट नहीं कर सकते। प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। देन इतना करने के बाद ये हमें जो है नेक्स्ट पेज पर लेके चला जाता है। अब हमें यहाँ पर सबसे पहले जो है अपने RTO को सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं स्टेट जो है पहले से सिलेक्ट है। अब हम यहाँ से जो है अपना RTO को सिलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ से अपना RTO सेलेक्ट कर लेते हैं। देन उतना करने के बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कस्टमर का नाम देखने को मिल जाएगा और उसके पिता का नाम आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा। उसका जो है प्लेस ऑफ बर्थ आपको जो है दर्ज करना होगा। यहाँ पर एज, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी जानकारी मैंने हाइड करके रखा है क्योंकि सिक्योरिटी रीजन की वजह से। तो हम यहाँ पर जो भी डिटेल्स मांग रहे हैं हम उसे सब कुछ यहाँ से डिटेल भर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम एक मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी डाल देंगे अगर हमारे पास है तो। उसके बाद आप यहाँ पर जो है देख सकते हैं, थोड़ा सा नीचे आएंगे, देन आपको यहाँ पर एक एड्रेस का सेक्शन मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर जो है अपना एड्रेस डाल दीजिए, जो भी आपका एड्रेस है वो डाल दीजिए। और उसके बाद यहाँ पर एक आपको परमानेंट एड्रेस भी देखने को मिल जाएगा, मतलब सॉरी एक परमानेंट एड्रेस, एक प्रेजेंट एड्रेस, आप उस हिसाब से उसे फिल कर लीजिए। उतना करने के बाद हम नीचे आ जाएंगे। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि हम किन किन चीज़ों के लिए जो है driving licence या learner licence के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो है हम मोटरसाइकिल के लिए अप्लाई करेंगे जो कि स्कूटर होता है। तो उसके लिए देख सकते हैं यहाँ पर हम फर्स्ट नंबर को छोड़ के सेकंड नंबर पर देख सकते हैं मोटरसाइकिल विथ गियर, हम इसको जो है सिलेक्ट करेंगे। ये मोटरसाइकिल मतलब स्कूटर का होता है तो हम इसे सिलेक्ट करेंगे। देन यहाँ पर क्लिक करेंगे, देख सकते हैं ये हमारे लेफ्ट साइड में जो है आ जाएगा। देन उतना करने के बाद देख सकते हैं उसके बाद हम लाइट मोटर व्हीकल, ये जो है फोर व्हीलर का होता है तो हम इससे कर लेंगे। देन अगर आपको लगता है कुछ एक्स्ट्रा है तो यहाँ पर क्लिक करके उसे वापस कर सकते हैं। तो हमें जो है फोर व्हीलर का भी करना है तो हम यहाँ पर मोटर लाइट मोटर व्हीकल करके यहाँ पर ऐड कर लेंगे। देन इतना करने के बाद आपने अगर ड्राइविंग इतना करने के बाद आपने अगर ड्राइविंग किसी स्कूल से ली है तो यहाँ पर टिक कीजिए, उसका जो है यहाँ पर सारा डिटेल्स आपको फिल करने को आएगा। अगर आपने नहीं की तो आप इसे अनटिक कर दीजिए। देन इतना करने के बाद आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो है फिल करना है, जो कि आपके फिटनेस को लेकर के होता है। तो हम यहाँ पर जो है हम सभी तरीकों से जो है एकदम फिट हैं, तो हम इसमें फर्स्ट में नो करेंगे और सेकेंड में यस, सॉरी सेकेंड में यस करेंगे, बाकी सभी में जो है नो कर देंगे। और उसके बाद हम यहाँ पर फटाफट से इसे टिक कर लेते हैं। तो हम सब में जो है नो नो कर लेते हैं, सिर्फ सेकेंड नंबर पे यस करेंगे। उसके बाद जो है हम यहाँ पर देख सकते हैं नीचे आएंगे, यहाँ पर जो है टिक करेंगे और उसके बाद सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। देन देख सकते हैं सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। देन इतना करने के बाद हम बैक के बटन पे आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपके मतलब आपका अगर एक्सीडेंट हो जाता है तो आप अपने ऑर्गन्स पार्ट को जो है डोनेट करना चाहेंगे या नहीं, और अगर नहीं करना चाहते तो नो नो करिए। उसके बाद यहाँ पर टिक कीजिए, सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, ओके करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर दोबारा ओके करेंगे। देन इतना करने के बाद हमें वेट कर लेना है। ये देख सकते हैं हमसे परमिशन मांगेगा, हम इसे ओके कर लेते हैं और देख सकते हैं यहाँ पर हमें एक स्लिप देखने को मिल जाती है। देन इस स्लिप में आपको एप्लीकेशन नंबर जो है सब कुछ देखने को मिल जाता है। इतना करने के बाद हम इसे नेक्स्ट करेंगे। देन नेक्स्ट करने के बाद ये हमें जो है इस तरीके के पेज में लेके चला जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर application submit, congratulation service, no need visit RTO office. अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है तो आपको आरटीओ जाने की कोई ज़रूरत नहीं, आप आधार ऑथेंटिकेशन के माध्यम से करिए। देन ये सब देखने के बाद हम नीचे आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं इशू learner licence आप किन किन चीज़ों के लिए कर सकते हैं, मतलब सॉरी कर रहे हैं। इसके बाद हम थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने कौन-कौन से जो है चरण फिल कर लिए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारा कुछ हमारा कंप्लीट हो गया, सिर्फ फीस पेमेंट की रह गई। हम प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे, ये हमें जो है नेक्स्ट पेज पर लेकर चला जाएगा। अब यहाँ पर जो है जितना भी चार्जेस लग रहा है और जीएसटी वगैरह लग रहा है वो सब आपको देखने को मिल जाएगा। देन इसको यहाँ से देख सकते हैं आप पेमेंट गेटवे को सिलेक्ट करेंगे, किस तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं। देन इतना करने के बाद आप यहाँ पर चाहें तो एक यहाँ पर चाहें तो आप एक देख सकते हैं, यहाँ पर आपका एक मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप चाहे तो मेल आईडी भी डाल सकते हैं। और मेल आईडी डालने के बाद अगर मेल आईडी नहीं डालना चाहते हो तो इसे छोड़ भी सकते हैं। इस कैप्चर को यहाँ पर फिल करके और पे नाउ पे हम क्लिक करेंगे, सॉरी नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप सारा कुछ देख सकते हैं। यहाँ पर टिक करेंगे, प्रोसीड फॉर पेमेंट पे हम क्लिक कर देंगे। ये आपको सीधा जो है पेमेंट गेटवे पे लेके चला जाएगा। अब यहाँ से अपने पेमेंट मोड को जो है सेलेक्ट कर लीजिए आप, और उसके बाद आप किस तरीके से करना चाहते हैं, debit card, credit card, net banking भी यूपीआई। तो मैं यूपीआई पे जाके क्यूआर कोड के माध्यम से करूंगा। अब हम इस क्यूआर कोड को अपने फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे किसी से भी स्कैन करके जो है हम पेमेंट कर देंगे। देन पेमेंट करने के बाद ये ऑटोमेटिक जो है रीडायरेक्ट हो जाता है और यहाँ पर आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। स्टेटस सक्सेसफुल, पेमेंट सक्सेसफुल। अब यहाँ पर आप चाहें तो क्लिक here करके प्रिंट भी ले सकते हैं। यहाँ पर जो है देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है। हम यहाँ पर टिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम इस कैप्चर को यहाँ पर फिल कर देंगे। उससे पहले हम एक प्रिंट ले लेते हैं। आप प्रिंट नहीं लेना चाहते तो आप इसे पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं। पीडीएफ में सेव कर लीजिए, इसे सेव कर लीजिए। आप जिस भी लोकेशन में इसे सेव करना चाहते हैं उस लोकेशन में इसे सेव कर सकते हैं। देन इतना करने के बाद नेक्स्ट करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। अब आपका जो है सक्सेसफुली फॉर्म सबमिट हो चुका है। आप इस एप्लीकेशन को यहाँ से नोट कर लीजिए, कहीं भी या आपके पेमेंट रिसिप्ट में भी होगा। आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डाल के आप सबमिट करेंगे। आप यहाँ से जो है अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से जो है आप Driving Licence के पहले Learner Licence के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।